हेलो दोस्तो, करेंट अफियर वर्ल में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम लेकर आए है बिहार द्रोगा के मैंस इकजाम के लिए प्रेक्टिस सेट जो 30 प्रसनों का संग्रहन है यदि हमारे चेनल पर नए है तो हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि ऐसे ही प्रेक्टिस सेट हम डेली लेकर आने वाले है तो समय नागवाते हुए चलते हैं आज का पहला प्रसन पर दोस्तो आज का पहला प्रस्ण है रामोसी विद्रो सही रूप में किस बोगोली की इलाके में हुआ था A. पस्मी भारत B. पुर्वी घाट C. पुर्वी भारत D. पस्मी घाट दोस्तो इसका सही जवाब है पस्मी घाट आज का दूसरा प्रसन है दोस्तो पागलपन की अस्थापना किस ने की थी? A. बुल्लेशा B. करमशा C. यदुवेंद्र सिंग D. स्वामी साजानंद जी दोस्तो इसका सही जवाब है B. करमशा दोस्तो इसका तिसरा प्रसन है किस ने 1921 में पहली बार पूर्ण सोतंत्रा की मांकोट उठाया मॉलाना मम्मदली B. पंडित जवाला लेहरू C. मात्मा गांधी D. मॉलाना हसरत मोहानी तो दोस्तो इसका सही जवाब है मॉलाना हसरत मोहानी जी चलते हैं अगले प्रस्न पर भारत की कॉम्मिनिस्ट पार्टी और राष्टिय स्वें सेवक संग की अस्थापना के क्रमसा सबसे करीबी वर्ष पहचानिये A. 1915-1914 B. 1925-1925 C. 1928-1925 D. 1925-1939 दोस्तो इसका सही जवाब है D. 1925-1929 स्वामी सहजानन सरस्थी ने भूमी और जल मार के राष्टिय करन की मांग के साथ अखिल भारत्य किसान सभा का गठन कब किया? A. उनकी मिर्टू से ठीक पहले B. बहुत कम उम्र में C. 1930 के दसक में D. 1920 के दसक में तो दोस्तो इसका सही जवाब है C. 1930 के दसक में दोस्तो कोशन नमर 6 है डैस बंगाल और बिहार में भूमी पर किर्दारों के अधिकारियों को बंगाल किर्यदारी अधिनियम द्वारा दिया गया था कौन से यर में दोस्तो A. 1850 B. 1886 C. 1889 D. 19 सौम्चन में तो दोस्तो इसका सही जवाब है A. 1850 Q7. निम्नलिखित पंक्तियों को किसने लिखा है सरफरोसी की तमन्ना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजुय का दिल में है A. बिस्मिल B. राजगुरू C. भगत सिंग D. आजाद दोस्तो इसका सही जवाब है बिस्मिल Q8. फराजी कौन थे? फराजी कौन थे? A. हाजी सारियातुला के अनुयाई B. आर्य समाज के अनुयाई C. मुस्लिम लीग के अनुयाई D. दादु के अनुयाई दोस्तो इसका सही जवाब है A. हाजी सारियातुला के अनुयाई Q9 है दोस्तो बगेरा बिद्रो कहां हुआ है? बगेरा बिद्रो कहां हुआ था दोस्तो 10. बिहार में डाल मियान अगर किसके लिए परसीद है? A. डे सम B. सिमेंट C. चमरा दोस्तो इसका सही जवाब है B. सिमेंट Q11 है दोस्तो लॉंग पोधे के निमलिखित में से किस भाग से प्राप्त होते है? A. सुस्ख पत्तिया B. सुस्ख तने पुस्प कली इसका सही जवाब है दोस्तो D. सुस्ख पुस्प कली Next question है दोस्तो ओंकोजीन सम्बंदित है किस से? A. तपेदिक B. पिलिया C. करकरोग D. आत जवर से दोस्तो इसका सही जवाब है C. करकरोग से Next प्रस्ण है दोस्तो तैफाइड तथा कॉलरा विसिस्ट उधारन है किसका? A. शंक्रामक रोगों के B. वायू जन्य रोगों के C. जल जन्य रोगों के D. उपर्यूक्त में से कोई नहीं इसका सही जवाब है दोस्तो A. संक्रामक रोगों के Question number 14 है दोस्तो कोस्मिक कीर्णे है A. आवेसित कन है B. अनआवेसित कन है C. आवेसित तथा अनआवेसित दोनों तो हो सकती है और D. उपर्यूक्त में से कोई नहीं इसका सही जवाब है दोस्तो A. आवेसित कन है Next Question है पंदरा सबसे अधिक क्रियासील धातु कोन सी है A. सोडियम B. केलसियम C. आईरन D. पोटेसियम इसका सही जवाब है दोस्तो A. सोडियम Question number 16 है दोस्तो एक स्वस्त वयस्क मनुस्य में रक्त का कुल परिमाप होता है एक स्वस्त वयस्क मनुस्य में रक्त का कुल परिमाप होता है A. पान से छे लिटर B. तीन से चार लिटर C. आट से दस लिटर D. दस चे बारा लिटर इसका सई जावे दोस्तो A. पान से छे लिटर Question number 18 है दोस्तो इंडिका का लेखा कौन था A. विश्नुगूप्त B. मेगास्थनीज C. डाइमेकस D. हडिशेन इसका सई जावे दोस्तो B. मेगास्थनीज Question number 19 है दोस्तो बिहार से लोकसभा के लिए कितने सदस्य चुने जाते है A. 20 B. 30 C. 35 D. 40 Question number 20 है दोस्तो बिहार का और दिवितियाति होवार क्या है A. दिपावली B. वीश्यू C. विनायक चतूर्थी D. चटपुजा इसका सई जावे दोस्तो D. चटपुजा 21 नमर क्वेशन है दोस्तो अंतराश्टी अभी कलांग दिवस कब मनाया जाता है A. 10 दिसंबर को B. 24 अक्टूबर को C. 19 नमबर को D. 3 दिसंबर को इसका सई जावे दोस्तो D. 3 दिसंबर को Q. 22 है दोस्तो मैडम कामा ने 1907 में प्रथमती रंगा धोज कहां पर फार आई थी A. लंदन B. पेडिस C. मॉस्को D. अस्टूटगार्ट Q. दोस्तो इसका सई जावाब है D. एस्टूटगार्ट Q. नमबर 23 है फ्रेंड्स बिहार के कौन से अस्थान में गांधी जीन ये अपना पहला सत्यागरा किया था A. चमपारन B. छपड़ा C. बेतिया D. पतना Q. नमबर 24 है दोस्तो 20 साल रेग्यूलेटिंग एक्ट पारित किया गया था A. शत्रासो शंतावन B. शत्रासो पैसट C. शत्रासो तिहत्तर D. शत्रासो तिरानवे Q. नमबर 25 है फ्रेंड्स निमलेखित में से कौन सी नदी बंगाल की खारी में गिरती है A. गंगा ब्रहम पुत्र तथा गोदावरी B. महा नदी कृष्णा तथा कावेरी C. लूनी नर्मता तथा तापती D. A. और B. दोनो सोच समझ कर जाप दीजेगा दोस्तो इसका सही जाप है दोस्तो D. A. और B. दोनो Q. नमबर 26 है दोस्तो भारत में सबसे पुराना तेल का बंडार कहां है A. मुंबई महाराष्ण में B. अंकलेश्वर गुजरात में C. नौगाउं गुजरात में D. डिगबोई असम में Q. नमबर 27 है दोस्तो सुल्तानपूर वर्ड सेंक्च्वरी इस्तित है कहां पड़? A. चंडीगड में B. भरतपूर में C. गुर्गाउं में D. गांधीनगर में दोस्तो उसका सही जवाब है C. गुर्गाउं में Q. नमबर 28 है दोस्तो इमनेश्टी इंटरनेशनल एक संगठन है जो जुरा हुआ है A. महिलाओ के सरक्षन से B. मानव अधिकारे को सरक्षन से C. अस्प्रिशत्याक के उनमुलन से D. उपर युक्त में से कोई नहीं इसका सही जवाब है दोस्तो B. मानव अधिकारों के सरक्षन से Q. अबर 29 है दोस्तो प्राचीन भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है A. चंद्रगुप्थ मोड़िया B. पुश्यमित्र C. कनीश्क D. समूद्र गुप्थ दोस्तो इसका सही जवाब है D. समूद्र गुप्थ दोस्तो आज का अंतिम कोईश्चन है कोईश्चन अबर 30 भारत में सेवाकर की श्वर्ष प्रारम किया गया था A. 1994-95 B. 1996-1997 C. 1999-1999 D. 1991-1999 D. दोस्तो इसका सही जवाब है A. 1994-95 तो दोस्तो कैसा लगा यह शिंखला उमीद करते हैं कि आपको यह शिंखला पसंद आ रही होगी यदि पसंद आती है तो निश्चित रूप से लाइक करे तथा हमारे चैनल को सब्स्राइब करे और हाँ दोस्तो बेल आइकन को All Notification पड़किएगा जिससे फ्यूचर में आने वाली इस वीडियो के Part 2 आपको जल से जल प्रोभाइड हो सके तो धन्यावाद दोस्तो Current of Fear World से जुड़ने के लिए और अपने लाइफ में सफल हो इसके लिए धेर सारी सूप कमना है